हलो दोस्तो मेरा नाम है शवर निशात आज हम इस वीडियो में सिर्फ सब्सक्रिप्शन का डिस्कर्शन करने वाले हैं कि सब्सक्रिप्शन को कैसे हैंडल करने का उसकी एड़िस्मेंट को कैसे प्रॉपर करने का बहुत कुछ लिखा रहता है सब्सक्रिप्शन के बारे में प्लस काफी टाइब्स के सब्सक्रिप्शन आते हैं, तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, आपका सब्सक्रिप्शन आज पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है, अगर आपको थोड़ा और डाउट्स रह जाते हैं, एसा लग रहा है, थोड़ा और कुछ बचा है, तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब्सक्रिप्शन के कुछ ऐसे प्रीवेज वीडियो के लिंक डालूँगा, जिनको शायद आपने नहीं देखा रहेगा, तो यह सारे वीडियो को देख लीजिए, सब्सक्रिप्शन का आपको डाउट कभी नहीं आने वाला है, ठीक है, चलिए, तो देखो, यहाँ पर जो मैंने ये फॉर्मेट लिखा है, यहाँ पर मैंने बनाया है, ओपनिंग बैलन्स शीट, एज उन, 1st April 2011, तो बैलन्स शीट बना दिया है, क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें जो सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड, इसलिए मैंने ऐसी छोटा सा बना दिया है, अब रिसिप्ट अन पेमेंट है, उसमें मैंने रिसिप्ट में एक सब्सक्रिप्शन लिखा है, दिखाया payment में कुछ नहीं खास यहां पे लिखा हो, कोई चीज नहीं लिखाया, यह क्या लिखाया मैं बताता हूँ आपको लेकिन और कोई चीज नहीं है, मतलब मेरा आज का focus सिर्फ subscription पे है, तो मैंने सिर्फ subscription लिखाया और इसको मैं पूरा solve करके बताऊँगा, अभी subscription से related जो adjustment है, मैंने सिर्फ उसको लिखाया, तो देखो student subscription क्या होता है, सबसे पहला चीज आपको जानना है कि receive side में जो subscription होता है, यह आपका income होता है, तो आपने जहां पर भी आपका solution वाला, यह जो income and expenditure account जो आपने बनाया है, इधर expenditure और इधर income, उसमें आप सबसे पहले receive वाली काम जो था वो खतम कर दिया, अब इसको inner column है, मैं इसलिए लिखा हूँ क्योंकि इसके उपर क्या है, adjustment है, अब देखो adjustment क्या कहता है, उसको पढ़ते हैं और आपको अच्छी तरह समझेगा, तो subscription में बोलता है include है, past year का 20,000 and 10,000 for the next year, अब यह past और next क्या है, तो देखो पहला चीज होता है, आपको past, present and future year को जानना, अगर आपने मेरे latest NPO की वीडियो देखे रहेंगे, इसके इंदर मैंने proper बताया है, मैंने वहाँ पर 5 step बताया है, जिसमें से मेरा पहला step है, कि past, present and future year को खोजना, वो कैसे खोजते हैं, देखो यहाँ पर 1st April 2011 है, मतलब यह 1 11 को start हुआ है, तो 31st March को खतम हुआ रहेगा, यहाँ का date receipt or payment का क्या है, 31st March खतम हुआ रहेगा, मतलब मेरा 11 और 2 यह हो गया, मेरा present year, उसके ऊपर वाला जो, मतलब जो बीच चुका है, यह जो 10, 11 यह क्या हो गया, आपका past हो गया, और यह जो 11, 12 के बाद, 12, 13 आया, यह चल रहा है, उसी का ही होना चाहिए, न्यान देना, यह जो income और expenditure account जो आप बनाते हैं, यह सिर्फ current year का होता है, तो मुझे बताओ, अगर यह 1,20,000 जो आपने लिख दिया है income में, और इसमें बोलेगा कि भाई, यह पिछले साल का मतलब, जो आपका यह 10, 11 आपने लिखा है इसका जो है, बीस हजार है, इसमें है, तो आप मुझे बताओ, जब बीस हजार इसके अंदर है, तो चूप चाप निकालो ना, क्योंकि मैंने क्या कहा, यह सिर्फ current year का, मतलब यह पूरा जो है, वो आपका 11 और 12 का होना चाहिए, लेगिन, information यह कहती है, कि 10, 11 का भी इसके क्या होगा, अब जब भाई, यह past year का है, तो यह past year में जाना चाहिए, मतलब 10, 11 के information में क्या होना चाहिए, जाना चाहिए, ठीक है, पहले मैं clear करता हूँ, plus minus का, उसके बाद वापस सेके करके बताता हूँ, तो आपको समझा रहेगा, यह 20 minus करना है, plus 10,000 किसका next year, next year मतलब 12,13, रहे भाई हम accounting 11,12 का कर रहे है, हम accounting कौन से year का कर रहे है, 11,12 का, तो जब 11,12 का कर रहे है, तो 12,13 का क्या करें, तो हम क्या करेंगे, यह 10 को भी क्या करेंगे, minus करेंगे, अब क्या बोलता है, current year का subscription, current year का subscription क्या है, outstanding है, यह जो current year का subscription मैंने क्या लिखा है, यह क्या है, outstanding आउट्स्रेंडिंग मतलब ग्यारा बारा का अभी तक सब्सक्रिप्शन मिलना बाकी है तो जरा एक बर वापस देख लो यह 20,000 जो है यह पिछले साल का है तो आप क्या करोगे इसके अंदर इंक्लूड है तो माइनस करोगे क्यों कि बोला है इंक्लूड है दस हजार उसका है जो साल अभी तक आया नहीं है वो भी माइनस करोगे प्लस करन्ट इयर का जो है उसको आप क्या करोगे आड करोगे आपको समझा रहेगा कि कौन सा माइनस होता है कौन सा प्लस होता है तो ध्यान रहे करन्ट इयर का कोई भी चीज है वो एड होगा और इसके अलावा करन्ट यहर में किसी भी साल का रहे, चाहे वो आगे साल का रहे, या पीछे साल का रहे, आपको चुपचा माइनस करते हैं, अब बात करते हैं इनके second effect की, तो सबसे पहले हम क्या करेंगा, ज़रा देखो, मैंने लिख दिया subscription यहाँ पे 120, अब मैं यहाँ पे क्या करो, last year subscription भाई 20,000 यह देखो, 20,000 था न, यह मैं इसको minus करूँगा, यह 20 minus करूँगा, प्लस 10,000 में जो आया हुआ साल नहीं है, उसका भी मिला भी minus करूँगा, तो in short, मैं 1,20,000 में से अगर यह 20,000, 10,000 minus करूँगा, तो जो मेरा answer आएगा, 90,000, कितना आएगा, 90,000, उसमें मैं क्या जो 90,000 है, इसमें current year का add करूँगा, जब मैं add करूँगा, तो मुझे answer आएगा, 1,002,000, कितना आएगा, 1,002,000, तिरा ध्यान देना, मुझे answer आया, 1,002,000, यह रहा मेरा एक, ऐसा subscription का amount, जो मेरे current year का, मतलब 11 और 12 का है, ठीक है, आपको समझ गया क्या करना है, अब बात क second effect इसका आएगा, first वाले का second effect, तो अगर यह last year का है, मतलब जो साल भी चुका है, तो यह किदा जाएगा, opening balance sheet में, अब आपको सिर्फ क्या करना है, इस amount को, और जो आपका opening balance sheet में subscription दिया, उस amount को match करना है, तो आप ज़रा ध्यान से देखो, यहाँ पर 30 है, ज़रा देखो, मतलब क्या था, 10-11 में आपको 30 सब्सक्रिप्शन आपका आउट्टर्णिंग, जैसे देखो, यह 12 आउट्टर्णिंग है न, 11-12 का, उसी तरह से जब 10-11 चल रहा था, उस टाइम पे 30 आउट्टर्णिंग था, तो जब 30 आउट्टर्णिंग था, वो मिला कब 11-12 में, लेक मनाते किसले, क्यापिटल फंड के लिए, वो तो मिल गया हमको, तो हमें अब डिफरेंट के बारे में सिब सोचना है, तो भाईया, 30 चाहिए ता अपने को, और 20 मिला, तो मिला तो जो इस येर में था, इसके निकाल अगा फेक दिया हमने, लेकिन अभी 10 की बात बाकी है, त स्टियर का आउट्सेंडिंग सब्सक्रिप्शन बोल करके आप एसेड में ये लिखोगे, क्यों, क्योंकि 30 था और 20 मिला, 10 बचा है न, 10 वापस मिलना चाहिए, भाई किसी के पास आपको पैसे लेने है, तो पूरे पैसे नहीं देगा, तो क्या आप जो आधे पैसे बचें मैंने, लेकिन माइनस तो कर दिया, अब बात होती इसका second effect, तो भाई ये कोई आदमी आपको, जो चीज आप कल खर्चा करने वाले है, उसका पैसा आज ही मिल गया, तो आपके पर तो liability है न, तो याद रखना, इसका जो second effect है, इसका second effect किदर जाएगा, liability में जाएगा, किद के assets में आएगा, I hope आपको ये subscription का बहुत अच्छी तरह से समझ जाएगा, तो ये जो next subscription आप हम discuss करने जा रहे हैं, ये आपका जो अभी recent में 12th board के exam में जो paper पूछा गया था, NPO का उसके अंदर का है, इसके अंदर का क्या description करने वाला हूँ, ज़रा ध्यान से देखो, so यह हाँ पर आप देखो, receive side में subscription लिखा है, 2,1800 ठीक है, अब ये subscription जो है, इसमें कुछ नहीं बोला है, कि भाई इसमें past, present, future या कौन से year का मतलब total दिया हुआ है, तो चलो ठीक है, total दिया है, तो same हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो subscription है, इसको हम income में show करेंगे, जो आप income and expenditure account बनाओगे, उसके income में जाएगा, ठीक है, अब इससे related adjustment पढ़ लेते हैं, और adjustment क्या कहता है, जो अभी अभी हमने solve किया, क्या उसी से related है, या थोड़ा हटके है, subscription ratio during the year include 34,000 for previous year, अब चाहे previous बोलो या past बोलो, या आपका जो होता है, minus करने वाला होता है, यहां मैंने minus लिख दिया है, 10,000 for the next year, next year मतलब future year होता है, इसको भी मैंने minus कर दिया है, क्योंकि ये सब क्या है, include है, ठीक है, और current year का कितना 29 ये क्या है, add करना है, अभी अभी मैं नहीं है, ये सब सेम है, ठीक है, तो जरा ध्यान से, अब नया क्या है इसके अंदर, नया ये है, कि अभी जो मैंने sum solve किया, उसके अंदर subscription assets में मैंने लिख के बता था, देखो, आपको ध्यान रहेगा, यहां पे देखो, assets में लिखा हुआ था, किदर, opening balance sheet के assets में लिखा तो ये बहुत ही important आपके लिए बन जाता है, ठीक है, तो मैं आज बहुत अच्छी तरह से इसी वीडियो में इसको clear करने जा रहा हूँ, तो सबसे पहला चीज, आपको जानना है, क्या जानना है, past, present or future, तो भाई, ये 15 को start, 16 को खतम है, मतलब आपका जो present year है, वो क्या है, 15, 16 है, तो past क्या होगा, 14, 15, तो future क्या होगा, 16 और 17, अब जरा देखो, आपको यहाँ पर मैं clear करता हूँ, ठीक है, तो देखो, क्या होता है, यहाँ पर कोई चीज liability में क्यों लिखा है, क्योंकि वो 15, 16 का था, मतलब ये balance sheet closing रहता है, किसका, 14, 15 का, तभी तो 15 में opening बनेग तो यह जो opening balance sheet जो दिख रहा है, आपको यह जो दिख रहा है, यह हमेशा past year का ही रहता है, ठीक है, तो देखो, जब मैं यहाँ खड़ा था, तो यहाँ की चीज़े क्या थी, वो liability थी, लेकिन आप तो मैं यहाँ आ गया हो ना, अब यह मेरा income बन जागा, जरा ध्यान देना मैंने 34, यह कौन सा वाला, यह वही जो आपके asset में दिया हुआ है, यह minus क्यों लिखा मैंने, क्योंकि यह आपका next year का मतलब, यहाँ खड़े हो, लेकिन मिल रहा है 16, 17 का, तो याद रखना, 16, 17 का कोई चीज़ है, वो liability minus, तो देखो, confuse बिलकुल मत होना, 15, 16 में आप खड़ हो, 16, 17 की चीज़ आपके लिए liability, वो minus हो जाएंगी, ठीक है, लेकिन आप 15, 16 में खड़े तो हो गए, लेकिन 14, 15 में अगर 15, 16 का कोई advance रहेगा, तो 15, 16 तो अब आ गया ना, अब आपका वो income बनेगा, वो add हो जाएगा, इसलिए आपका ये वाला add होगा, और ये वाला उस है, मैंने क्या लिखा पहले, subscription 2 lakh 1,800, तो देखो add होने वाली चीज़े कौन कौन सी थी, add होने वाली चीज़े थी, जो ये 9,000 दिया हुआ, और कौन सी थी, जो current year का रहेगा, तो देखो 9,000 और ये 29, ये क्या हो गया, add हो गया, last year outstanding subscription, last year मतलब, जो हमेशा asset side वाला रहता है, वो minus होगा, लेकिन यहाँ से देख के minus मत करना, अगर adjustment में दिया है तो, तो देखो न, हमने adjustment पढ़ी ना भई, adjustment पढ़ी, हमने adjustment में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, कि ये चीज़े क्या है, मिल चुकी है, वहाँ पर आउट्षे नहीं, लेकिन मिल चुकी है, इसके आपका year अभी तक नहीं आया है, उसका क्या होगा, ये minus होगा, तो ध्यान से, liability वाला और current year वाला add होता है, और अगर कोई previous year का asset वाला include है, या अभी तक जो year आया नहीं, उसका include है, तो minus होता है, तो finally, एक दो, ये दोनों को add करना है इसके अंदर, और ये दोनों को add करके less करना है, किस से इस से, तो आप जब ये add less करेंगे, तो जो आपको final answer आएगा, that is 1,95,800, कितना आएगा, 1,95,800, ध्यान देना, 1,95,800 आया, तो I hope आपको ये समझा रहेगा,